Hello students, welcome to Geography Guru channel. Today we are here with another session of class 12th Geography. Chapter number 10 is going on, that is Human Settlements, मानव बस्तियां। थ्री सेशन हो चुके हैं, ये हमारा फोर्थ सेशन है। इसके बाद एक और सेशन होने वाला है। इन लास्ट टू सेशन में हम बात करेंगे अर्बन सेटलमेंट्स के बारे में, शहरी या नगरीय बस्तियों के बारे में। आज का हमारा जो सेशन है फोर्थ एपिसोड, उसमें हम बात करेंगे जो नगरीय बस्ती होती है उसे कौन सी बस्ती है जिसको हम नगरीय मानेंगे, जैसा कि हमने पहले सेशन में, पहले वीडियो में बात की थी। उसकी क्या विशेषताएं होती है, उनकी समस्याएं, ये सब कुछ इस सेशन में रहेगा। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले नगरीय बस्ती या अर्बन सेटलमेंट है वो क्या होता है, सबसे पहले जानना जरूरी है कि किसको हम नगरीय बस्ती मानेंगे। जैसा हम पहले हमने डिस्कस किया था, पहले सेशन में हमने बात की थी 1961 की जनगणना की परिभाषा के अनुसार कि जो बस्ती तीन शर्तों को पूरा करती है उसे नगरीय बस्ती माना जाता है। पहली शर्त ये होती है कि वहाँ का जनसंख्या घनत्व कम से कम 400 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर हो। दूसरी जो शर्त होती है कि वहाँ की जनसंख्या कम से कम 5000 हो। और तीसरा, वहाँ की वर्किंग पॉपुलेशन, जो कार्यशील जनसंख्या, उसका 75%, 75% जो लोग हैं वो गैर कृषि कार्यों में लगे हों। यानी इन तीन शर्तों को पूरा करती है कोई भी बस्ती, वो नगरीय बस्ती होती है। या फिर दूसरे कंडीशन हो कि अगर कोई महत्वपूर्ण नगर है, महत्वपूर्ण प्रशासनिक नगर है, पर्यटन स्थल है, या फिर सांस्कृतिक स्थल है, ऐतिहासिक स्थल है या सैनिक छावनी है, उसको भी सरकार नगरीय बस्ती डिक्लेयर कर सकती है अगर वो उन शर्तों को पूरा नहीं करते तो भी। तो ये परिभाषा या कंडीशन, शर्तें होती है नगर कहलाने के लिए। तो ये सब कुछ हम कर चुके हैं। अब हम बात करते हैं नगरीय बस्तियां हैं, उनकी विशेषताएं क्या होती हैं। लंदन है, उसको आधुनिक विश्व में पहली नगरीय बस्ती है माना जाता है। और यहाँ की महत्वपूर्ण विशेषता होती है कि ज़्यादातर लोग हैं वो द्वितीयक, तृतीयक या चतुर्थक क्रियाओं में लगे होते हैं। तो चलिए हम पहले देखते हैं कि नगरीय बस्तियाँ, उनकी विशेषताएं क्या होती है, कौन-कौन सी विशेषताएं उनमें होती है। तो सबसे पहले जो विशेषता होती है, नगरीय जनसंख्या घनत्व अधिक होता है, बहुत अधिक होता है, अधिक नहीं। हम जैसे पहले डिस्कस किया था, हमारे देश का जो जनसंख्या घनत्व है वो है 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, 382 persons per square kilometre according to the 2011 census. Haryana का कैसा था? 573, 573। दिल्ली का 11,000 प्लस है, क्योंकि वो पूरी तरीके से शहर है। उसमें भी दिल्ली में हम नॉर्थ ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो वहाँ 32,000 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं। यानी वहाँ पर जनसंख्या घनत्व अधिक होता है शहरों में, कोई भी शहर हो, ग्रामीण क्षेत्रों की तुलना में कई गुना अधिक होता है।
दूसरा जो विशेषता होती है, त्वरित गतिशीलता होती है, भाग दौड़ भरी ज़िंदगी होती है। कहा जाता है जो मेगापॉलिटन शहर होते हैं, जो मेट्रो शहर होते हैं, वो सोते नहीं हैं, वहाँ पे चौबीसों घंटे काम चलता रहता है। तो वहाँ पर भाग दौड़ भरी ज़िंदगी होती है, ज़िंदगी थोड़ी फास्ट होती है। वहाँ पर पक्की सड़कें और पक्के मकानों का स्वरूप होता है, यातायात के साधनों का जाल बिछा होता है, मकान भी अधिकांश पक्के होते हैं। वहाँ पर रोजगार उसकी उपलब्धता अधिक होती है, यानी रोजगार के अवसर है वो अधिक होते हैं। वहाँ पर काम धंधे के अवसर अधिक होते हैं ग्रामीण क्षेत्रों की तुलना में। वहाँ पर यातायात के व्यक्तिगत और सार्वजनिक साधन हैं वो भी अधिक मिलते हैं। सार्वजनिक साधनों की बात करें हम, दिल्ली, हमने दिल्ली एनसीआर का एग्जाम्पल लेते हैं, तो वहाँ पर मेट्रो की सुविधा उपलब्ध है। इसके अलावा वहाँ पर जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो सर्विस अवेलेबल है, private transport public service available है। इसके अलावा आप ओला, उबेर इस प्रकार की सुविधाएं हैं, उनका भी फ़ायदा उठा सकते हो। <clears throat> वहाँ पर उच्च शिक्षा, गहन चिकित्सा सुविधाओं के स्वरूप, यानी उच्च शिक्षा की सुविधा है या फिर चिकित्सा सुविधा है, वो बेहतर अवेलेबल होती है, आसानी से अवेलेबल होती है। वहाँ की अधिकांश जनसंख्या गैर प्राथमिक कार्यों में, गैर कृषि कार्यों में लगी होती है, द्वितीयक, तृतीयक या चतुर्थक या पंचमक कार्यों में लगी होती है। जटिल श्रम का विभाजन होता है, यानी जो लोग होते हैं वो अलग-अलग कार्यों में लगे होते हैं और ये कार्य जो जिस हिस्से का है, शहर का हिस्सा कई बार उसके द्वारा भी निर्धारित होता है, वो किसी विशेष कार्य के लिए प्रसिद्ध होते हैं। तो वहाँ पर श्रम का विभाजन वो अलग होता है। वहाँ पर सामाजिक प्रगाढ़ता का अभाव होता है, आपसी मेलजोल कम रहता है और व्यक्तिवादिता अधिक होती है, यानी वहाँ पर छोटे परिवार होते हैं और आपसी संबंध है वो उतने मधुर या उतने प्रगाढ़ नहीं होते, केवल व्यावसायिक संबंध होते हैं। जैसा पहले बताया था कि गांव में पहचान होती है कि आप किस परिवार से हो, शहर में ऐसा नहीं होता। शहर में आपके पड़ोसी भी है, वो आपसे हो सकता है कभी मिल जाए तो हाय हेलो कर ले, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि आपसे हाय हेलो करें। तो वहाँ पर सामाजिक संबंध है वो अपेक्षाकृत कमज़ोर होते हैं, कम होते हैं। सामाजिक आर्थिक अंतर अधिक पाया जाता है वहाँ पर। वहाँ पर आर्थिक तौर पर है, एक तरफ बहुत बड़े आलीशान बंगले मिलेंगे, दूसरी तरफ झुग्गी झोंपड़ियाँ मिलेंगी, बहुत धनी लोग भी मिलेंगे, बहुत गरीब लोग भी मिलेंगे। काम के अवसर बहुत ज़्यादा भी होते हैं, दूसरी तरफ बेरोज़गारी भी अधिक होती है, पैसा भी अधिक होता है, गरीबी भी अधिक होती है, साफ सफाई भी अधिक होती है, वहाँ पर प्रदूषण भी अधिक होता है। तो वहाँ पर सामाजिक आर्थिक अंतर है वो अधिक पाए जाते हैं। तो ये थी कि शहरी बस्ती या नगरीय बस्ती है उसकी विशेषताएं क्या होती है। ये आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि कैसे शहर में आलीशान बंगले भी हैं, आलीशान बिल्डिंगें भी हैं, कई मंजिला इमारतें भी है, दूसरी तरफ झुग्गी झोंपड़ियाँ भी है। तो ये अंतर है वो हर एक शहर की एक विशेषता है। अब हम नगर की बस्तियों के वर्गीकरण के आधार की बात करेंगे कि नगर की बस्तियां हैं उनको किस आधार पर नगरीय घोषित किया जाता है, कौन से आधार होते हैं। तो पहला जो आधार है, सबसे अधिक महत्वपूर्ण आधार है, वो ये है शहर का वर्गीकरण या नगर का वर्गीकरण है वो जनसंख्या के आधार पर होता है। यानी अधिकांश देश हैं उन्होंने जनसंख्या के आधार पर नगर या ग्रामीण बस्तियों में विभाजित किया है। हालांकि ये जो मापदंड है वो अलग-अलग है। जैसे हमारे देश में हमने बात की कि जनसंख्या कम से कम पाँच हज़ार होनी चाहिए और इसके अलावा भी और भी शर्तें हैं, लेकिन सभी देशों में ऐसा नहीं है। हम कोलंबिया की बात करें तो वहाँ पे पंद्रह सौ से अधिक जनसंख्या वाली कॉलोनी है, उसको शहर। अर्जेंटीना, पुर्तगाल में दो हज़ार, यूएसए में पच्चीस सौ, भारत में पाँच हज़ार, जापान में थर्टी थाउजेंड। यानी ये जनसंख्या को आधार माना है। जनसंख्या घनत्व की बात करें तो भारत में चार सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से अधिक जनसंख्या घनत्व होना चाहिए। डेनमार्क, स्वीडन, स्वीडन, फिनलैंड में दो सौ पचास व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर अगर जनसंख्या घनत्व है तो वो भी नगर कहलाने के लिए पर्याप्त है। तो पहला जो आधार है कि नगर का वर्गीकरण करने का वो है जनसंख्या, लेकिन इसके मापदंड हर देश में अलग हैं। दूसरा है नगर के लिए आधार, वो है व्यावसायिक संरचना, जिसके आधार पर नगर माना जाता है। व्यावसायिक संरचना के आधार पे यानी काम धंधे कौन से किए जाते हैं। इटली में उस बस्ती को नगरीय बस्ती कहा जाता है जिसकी 50% जनसंख्या है वो गैर कृषि कार्यों में लगी हो। हमारे देश में ये 75% है। तो कार्यों के आधार पर भी किसी बस्ती को ग्रामीण या नगरीय कहा जा सकता है, लेकिन इसके भी मापदंड हर देश में अलग होंगे। तीसरा, प्रशासन। कुछ देशों में प्रशासनिक ढांचे को इसका मापदंड माना जाता है। भारत में किसी भी आकार की बस्ती को नगरीय बस्ती में वर्गीकृत किया जाता है अगर वहाँ पे नगर पालिका, छावनी या अधिसूचित नगर हो, महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल इत्यादि हो, तो ये भी एक मापदंड है। यानी कि तीन मापदंड है जिसके आधार पे किसी भी बस्ती को शहर या नगर घोषित किया जा सकता है। एक तो काम धंधे के आधार पे, एक जनसंख्या के आधार पे, दूसरा अधिकार होता है प्रशासन के आधार पर। तो ये थे आधार कि नगरीय बस्ती है किस आधार पर उसको डिक्लेयर किया जाता है। अब है एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, नगरीय बस्तियों की समस्याएं क्या है। नगरीय बस्तियां हैं, जैसे ग्रामीण बस्तियां हैं उनकी अपनी अलग समस्याएं हैं, वैसे ही नगरीय बस्तियों में बहुत सारी सुविधाएं होती है, फिर भी कुछ समस्याएं भी होती हैं उनके साथ। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि कैसे यहाँ पे आपको आर्थिक विकास दिख रहा है, दूसरी तरफ आपको गरीबी दिखाई दे रही है, आवास की समस्या है वो दिखाई दे रही है यहाँ पे। तो चलिए हम बात करते हैं एक एक करके कि नगरीय बस्तियों की समस्याएं क्या-क्या होती है। सबसे बड़ी जो समस्या, महत्वपूर्ण समस्या, वो है अत्यधिक जनसंख्या घनत्व और बढ़ता आकार। लोग काम की तलाश में नगर की तरफ जाते हैं, इससे जनसंख्या का आकार है वो तेज़ी से बढ़ता है और ओवर पॉपुलेशन है वो कई सारी समस्या लेके आता है। वहाँ पर कुछ भी ठीक से नहीं हो पाता, गंदी बस्तियाँ हैं, उनका प्रसार तेज़ी से होता है। मुंबई में धारावी जो एशिया की सबसे बड़ी गंदी बस्ती है, कच्ची बस्ती है। तो पहली जो समस्या अत्यधिक जनसंख्या और उनके अनियमित बढ़ते आकार है, उसके कारण वहाँ पर समस्या आती है। उसके कारण सिर्फ आवास की समस्या नहीं आती, बल्कि कई और समस्याएं हैं वो भी उनसे जुड़ी होती है। दूसरी जो समस्या गंदी बस्तियों की समस्या है, क्योंकि बड़ी संख्या में लोग हैं काम की तलाश में वहाँ जाते हैं, आवास का प्रबंध करना बड़ा मुश्किल होता है, बहुत महंगा भी होता है। इसलिए वहाँ पर जहाँ भी जगह मिलती है वहाँ पर झुग्गी झोंपड़ियों का विस्तार होने लगता है और झुग्गी बस्तियाँ उनका विस्तार होता है जहाँ पर किसी प्रकार की सुविधाएं नहीं होती। तो ये भी एक बड़ी समस्या है बड़े शहरों के। हमारे देश की बात करें तो मुंबई में धारावी, सीमापुर इलाका दिल्ली में, या कोलकाता, चेन्नई, हैदराबाद, बेंगलोर, सब शहरों का यही हाल है। प्रदूषण की समस्या का भी नगरीकरण के साथ गहरा रिश्ता है। जैसे जैसे शहर बड़ा होता जाता है वहाँ प्रदूषण बढ़ता जाता है। महंगाई की समस्या भी रहती है। शहरों में अपेक्षाकृत सुविधाएं तो अधिक होती है, लेकिन उनकी दरें अधिक होती है। खाद्य पदार्थों में मिलावट, ये भी समस्या अधिक होती है। वहाँ पर अगर हम आम तौर पर दूध का एग्जाम्पल लें या फिर आप आटे का एग्जाम्पल लें तो वो भी शुद्ध तौर पर मिलना बड़ा मुश्किल होता है। अपराध की समस्या भी अधिक होती है, क्योंकि बड़ी संख्या में लोग रोजगार की तलाश में आते हैं। काफ़ी सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको काम धंधा नहीं मिल पाता और वो पेट के लिए या परिवार को पालने के लिए अपराध की तरफ अग्रसर हो जाते हैं। अपराध ग्रामीण क्षेत्रों की तुलना में वहाँ पर अधिक होते हैं। सामाजिक आर्थिक विषमता भी अधिक होती है। अमीर भी वहीं मिलेंगे तो गरीब भी वहीं मिलेंगे, शिक्षा भी वहीं मिलेगी तो अशिक्षा भी किसी एक कोने में वहीं मिलेगी, अगर सुरक्षा भी वहीं मिलेगी तो अपराध भी अधिक वहीं मिलेंगे, गरीबी भी वहीं पर मिलेगी। तो ये सामाजिक आर्थिक विषमता है वो अधिक होती है। रोजगार भी वहीं है लेकिन बेरोजगारी भी वहीं है।
स्वास्थ्य और चिकित्सा सुविधाओं की कमी। वैसे तो स्वास्थ्य और चिकित्सा सुविधाएं अधिक होती है शहरों में, लेकिन जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती जाती है सब लोगों के लिए उतनी सस्ती, उतनी बेहतर स्वास्थ्य और चिकित्सा सुविधाएं उपलब्ध नहीं हो पाती। तो इस समस्या से भी दो चार होना पड़ता है शहर के लोगों को, नगरीय लोगों को। तो ये थी समस्याएं जो नगरीय बस्तियां हैं उनको सामना करना पड़ता है। तो ये हमारा आज का सेशन था जिसमें हमने बात की नगरीय बस्तियां कौन सी होती है, नगरीय बस्तियों के वर्गीकरण के आधार, उनकी विशेषताएं और कौन-कौन सी समस्याएं हैं जिनका उनको सामना करना पड़ता है। नेक्स्ट सेशन में हम बात करेंगे नगरों का क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण कैसे, किस आधार पर किया जा सकता है, जो हमारा लास्ट सेशन होगा। तब तक के लिए टेक केयर।